तो हलो गाइज वेलकम है आप ही लोग का यूडूब चनल नीरज मोवी हब के यूडूब चनल पर है तो सोगा मैं इस वीडियो में रिव्यू करने जा रहा हूं जो कि सोनी लीब पे कुछ दिन पहले एक सीरीज रिलीज हुआ था स्केम 2003 स्टोरी अब अब्दुलकरीम तेलगी तो इस सीरीज को आप लोग को देखने भी चाहिए या नहीं देखने चाहिए चले इस वीडियो में फेंड़ करते हैं तो थोड़ा बहुत मैं कहानी में बदा दता हूं हाला कि आप लोग कहानी पहले भी अब्दुलकरीम तेलगी का सुन लिए होंगे या मोबी पुरी तरह से अब्दुलकरीम तेलगी पर ही बेस्ट है और मान सकते हो तो या मोबी या सीरी जो है एक बयोगराफी है अब्दुलकरीम तेलगी की तो चलिए कहानी सुन लो कुछ तो कहानी फोलो करती है अब्दुलकरीम तेलगी की करेक्टर के रहां जो ट्रेंड में फ्रूट बेचने का काम करता है और उसका सपना है बहुती बड़े आदमी बनने का और एक दिन वह अस्टाम पेपर नकली बेचना सुरू करता है बहुती बड़े लेवल पे तो वह पूलीस से पकड़ा जाएगा या नहीं और वह इंडिया के सबसे बड़ा आदमी बन पाएगा या नहीं इसके लिए इस स्रीज आप देखोगे तो आपको पता लग जागा इस स्रीज का जॉन्डर है ड्रामा थ्रिलर इस स्रीज में बहुती साथ इजली आप मिलकर इस स्रीज को इंज्वाई कर सकते हो इस स्रीज के मैं एक निगेडी पॉइंट साथ चार पोजेडी पॉइंट बताऊंगा निगेडी पॉइंट की बात के जाए तो अब्दुलकरीम तेली का स्टोडी कहीं ने कहीं आप लोग पहले भी सुन चुके होंगे बाट जिस तरह से इस स्रीज में इस स्रीज का एजुकीशन किया गया है इस स्टोडी का बहुत खतनाक लेवल का मिलको लगी है जाराग इस मोवी का पॉजेडी पॉइंट तो सिनेमेटोगराफी बहुत अच्छे डाले गया है बिलुकुल आपको 90 में ले जाएगा यानि इस स्रीज का सिनेमेटोगराफी बहुत अच्छे डाले गया है और एक्टर का प्रफॉंस भी मेरे को बहुत ज्यादा पसंद आई है एक्टर अब्दुलकरीम तेलीगी से आप इमोशनली कनेक्ट हो पाऊगो उनका करेक्टर इस स्रीज में बहुत बाफ लेवल का र आने वाल है मेरको लगता कि दोनों सीजन एक ही बार एक सब्ता या दस-फंदर दिन पर यह सिरीज लिया आना चाहिए था इस सीरीज का सेकेंड सीजन क्योंकि फर्स सीजन में स्टोरी आधी है और फर्स सीजन में अभी माजा आने ही शुरू हुआ था और टू भी कंटिन् एपसोड और सिंगल सींस भी बोरिंग नहीं करेगा क्योंकि एक एक सीन आपको बहुत ही ज्यादा इंज्वाइ करा सकती है और एवरी एपसोड आपको 40-45 मिनट देखने में लेगा लेकिन एक सिंगल सींस भी बोरिंग नहीं करता है यह स्रीज को बिल्कुल देखियेगा बहुत ही खतनाक और नाश लगी है मैं इस स्रीज को रेटिंग करूंगा नाइन आट ओप टेन और हाइड रिक्यमेंड करता हूं आप स्केम बला मोवी देखना परसंद करते हो तो लाइफ राते यह स्रीज को बिल्कुल हाइड रिक्मेंड करता हूं देखियेगा कर चांग को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मिलते ने इस रिव्यू के साथ